हेलो फैंट स्वागत आपको मेरे व्यूट चैनल पर आज हम अन्बॉक्सिंग करने मैं एक न्यू फोन की जो कि मैंने एमाजॉन से प्रचेस किया है इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा इसका प्राइस वगर आप चेक कर सकते हैं और यह मैंने हैं बॉक्स बहुत ही मोटा है बलकी है और पीछे तो कुछ इसकी प्राइस वगरा मेंच्छन किया गया और इसकी मेनफेटरिंग डेट लिखी हुए है बाकि इसके अंदर पिछे इस सोड़ी mention किया गया specification के बारे में बखके आपको detail में मैं बताऊंगा वीडियो में तो चलिए इसको हम unwrap कर लेते हैं और इसको हम open करते हैं box को box के उपन nod लिखा हुआ है mention किया हुआ है nod nod and one plus का box open करें अंदर एक छोटा सा box और मिलता है हमें छोटे box के अंदर हमें case मिल जाता है protection के लिए बैक कवर जिसकी quality अच्छी है और थोड़ा white-ish tone के अंदर है बाकि एक box के अंदर हमें simjector tool मिल जाता है वह साथ में कुछ user memory guides मिल जाते है stickers मिलते हैं और एक membership card मिलता है one plus की तरफ से stickers है user memory guide है तो अब इसको पढ़सते हैं चलिए इसको हम side में रखते हैं और हम देखते हैं box के अंदर और में क्या मिलता है और box में एक mobile phone मिलता है one plus का side में रखते हैं और देखते हैं नीचे क्या मिलता है और हमें इस हाथ में charger और data cable मिलती है यह 65 watt का super book charger है तो यह आपके phone को बहुत जल्दी चार्ज करेगा इसको मैंने टेस्टिंग भी किया आपको बताऊंगा अभी एंड में वीडियो में कितिदे में चार्ज कर देता है आपका phone और यह है type c cable red and white color के अंदर one plus की favorite color red तो data cable हमेशे red color में आती है one plus की और यह आप जलते है अपने phone के अपस फॉन को चलिए हम अंड्राप कर लेते हैं और देखते हैं phone हमारा किस तरह का है तो यह देशते हैं मैंने gray color के अंदर order किया था तो जो इसका design है बहुत ही शांदार लग रहा है पीछे दर one plus की branding की गई है और जो इसके पर देशते हैं आप side में हमें right hand side पर sim injector tool के सा साथ हम sim tray निकाल लेते हैं और जो sim tray का design है बहुत ही unique है और इसके तीनों चीज़ें भी उसकर सकते हैं SG card भी उसकर सकते हैं दो sim भी लगा सकते हैं तो यह चीज़ अच्छी लगी मिरको चलिए हम एक sim अपना डाल लेते हैं phone के अंदर जो phone है बहुत ही light weight है और सिरफ 175 ग्र सकते हैं बाकि देखते हैं राइट-hand side पर हमें power on off की मिल जाती है उपा की तरफ हमें country microphone मिल जाता है और left-hand side पर हमें sim tray मिलती है और साथ ही में volume up and down buttons मिल जाते हैं और जो phone की ठीकने से सिरफ 0.78 cm है बाकि आप देखते हैं बैक side में जो इसका pen देखते हैं आप फिंगर पिंट्स आ जाते हैं बहुत सारे तो आप देखते हैं ग्रे कलर का साथ तो इसके ने फिंगर पिंट्स जाता दिखते है इसके अंदर एक blue color भी आता है तो आप वह भी purchase कर सकते हैं बाकि देखते हैं बीचे fingerprint के दिख रहे हैं बाकि हमें cameras दिए गए हैं three camera setup है बाकि जो back panel है बिल्कुल plastic की built है पूरी और ग्रॉसी finish के अंदर आता है बाकि हम फोन को on कर लिए है उसको हम setup कर लेते हैं सारा कुछ fingerprint सब्सक्राइब होने के बाद देखते हैं फोन की जो लुक है और कवर लगाने के बाद फोन किस तरी कर से दिखता है और नीचे कवर बहुत अच्छा दिएगा सारे पोर्स कवर कर देते हैं इसके अंदर तो कवर की fitting बहुत अच्छी है प्रॉपर फिट कवर आता है बाकि जो fingerprint scanner है वो अच्छी तरह work कर रहा है फास्ट है और face unlock भी बहुत फास्ट है काम अच्छी तरह कर रहा है सारा कुछ security के मामले में बाकि हमें इसके अंदर android 11 मिल जाता है साथी में हमें 4500 mh की बैटरी मिलती है साथ में 65 watt का super book charger मिलता है जो कि आपके फोन को आदे घंटे मे फुल चार्ज कर देता है और हमें storage मिलती है 128 GB उसमें से 20 GB इसमें यूज़ है बाकि हम software की बात करें oxygen और तो इसके अंदर हमें कोई भी जादा खास ब्लॉट वेर्स नहीं बेकार की application नहीं मिलती है जो जो application में दी गई है Netflix वेगेरा Shopify तो आप इसको अनिस्टॉल कर सकते है बाकि software को clean and easy to use software है जो phones के bezels की बात करें नीचे तो जिते हैं बेजल जो चीन नहीं बहुत ज्यादा ही उपर की तरफ है बाकि जगा साइड में bezels कम है मगर नीचे तक ज्यादा बेजल हैं बाकि हम इसके camera के बात करते हैं सब कैमरे को अगर हम app को on करते हैं तो इसके इंद आप देशते हैं इसके अंदर video recording किस तरके से हो रही है और ये video अभी 1080p के अंदर record हो रही है तो आप देशते हैं इसकी video recording में कैसी quality मिल सकती आपको अगर आप video recording करते हैं तो अब मैंने कुछ samples भी photo के click करें तो आपको मैं दिखा सकता हूँ ये sunlight के अंदर है natural sunlight के अंदर आप देशते हैं कैसे color production हो रही है और जो picture quality अच्छी लगी मेरे को और जो ये वरी photo है ये मैंने रात को artificial light के अंदर खिची थी तो इसकी भी आप एक clarity check कर सकते हैं और ये मैंने flashlight अंधेरे में photo click की थी तो इसकी detailing अच्छी है ये photo की और ये अंदर मैंने क्लिक करी थी photo और ये portrait shot है तो आप देशते हैं क्यों कैमेरे के काफी दो बार update आ चुके है phone के अंदर तो उसके बाद camera की थोड़ी clarity increase हुई है और इस phone के अंदर आपको mid attack का Dimensity 900 मिल जाता है जो कि एक daily use के रिए बहुत ही अच्छा और gaming भी कर सकते हैं उसका बैक साइड के camera है वह 64 megapixel का main camera 8 megapixel का ultrabite camera और 2 megapixel का micro lens दिया गया है और LED flash है तो camera wise इसके कुछ updates आने के बाद थोड़ा camera enhance हुआ है पहले इसका camera इतना अच्छा नहीं था मगर बाद में oneplus ने इसके अंदर updates दियें दो बार update आयें camera के तो उसके बाद इसका increase हुआ है camera की quality के अंदर और friends इसके अंदर हमें 90 Hz का AMOLED display मिल जाता है जो कि दिन में आप दे सकते हैं विल्कुर इनफ display brightness है आप इसे उसको सकते हैं दिन में भी तो friends इस वीडियों इतने काफी है कोई भी डाउट आपको इसकार इंदर कमेंटर के पूस सकते हैं okay friends have a nice day bye bye